तो आज हम सर्वाइब करने वाले हैं 100 days is expanding world water के अंदर वो भी ocean के बीच ओ बीच ये world water हर एक दिन expand होगा पर ना तो इस world water के कोई अंदर आ सकता है ना ही कोई बहार जा सकता है और इन 100 days में हमारे कुछ goals भी होने वाले हैं अपना पहला गोले villagers के ले एक OP trading hall बनाना अपना दूसरा गोल है हमारे लिए एक बहुत जादा मस्त घर बनाना और finally एक fully enchanted diamond armor लेना तो चली जल से वीडियो करते हैं शुरो और देखते हैं कि क्या हम सर्वाइब कर पाए 100 days in expanding ocean only world in minecraft hardcore So day one हो गया था यहाँ पर शिरो और luckily हमारे जस नीचे एक ship rack था तो हम लोग चलेगे wood collect करने के लिए तो यहाँ पर wood को collect करने में थोड़ी तकलिफ तो हो रही थी क्योंकि wood था पानी के नीचे बाद जैसे तैसे करके हम लोगों ने यहाँ पर थोड़े बहुत lock collect कर लिया और जल्दी से बना लिया एक crafting table and सबसे पहली जो चीज हमने बनाई वो था एक door क्योंकि door से हम लोग पानी के अंदर भी सास ले सकते हैं तो अब हम लोग आराम से mine कर सकते wood तो उसके बाद हमने अपने लिए एक wooden का axe and pickaxe बना लिया और उसके बाद मैं चला गया mining करने के लिए और थोड़े बहुत cobblestone भी collect कर लिये तो यहाँ पर mining करते करते मुझे थोड़े बहुत gold भी मिल गये थे तो जल्दी से मैंने उसको collect कर लिया और light up भी कर दिया अपने area को और फिर से मैं दोबारा mining करने के लिए चला गया and then मुझे यहाँ पर थोड़े बहुत gold दिखे बढ़ इसको मैं collect नहीं कर सकता था फिर मुझे यहाँ पर थोड़ा बहुत iron दिखा जिसको मैंने जल्दी से collect कर लिया and उसके बाद मुझे एक lush game मिल गया और हमें नहीं पता था कि यह लश्केव हमारे लिए game changer होने वाला है तो अभी तो मेरे पास बहुत कम हाट है और मुझे food की तूरन जरूरत है तो मैंने यहाँ पर थोड़े बहुत blueberry तोड़े बट मुझे एक भी नहीं मिला फिर भाई ने बताया कि उसको कुछ blueberry मिला है तो मैं उसके पास चला गया जल्दी दोड़े दोड़े और मुझे मिला किया एक blueberry और एक blueberry से तो अपना पेट भनने ने वाला था तो यह हम लोग plant कर देंगे फिर हम लोग चलेगे अपने घर वापस और अपने गुफा के अंदर इस blueberry को भी plant कर दिया अब यही berry अपना आखरी उमीद है प्लीज यार बड़ा हो जाना प्लीज प्लीज तो इसके बाद हमने एक funnets बनाया और उसमें iron को smelt होने के लिए दे दिया फ्यूचर में बुग बनाने के लिए काम में आएंगे और इसी बिच भाई गया था थोड़ी बहुत यहां पर food collect करने के लिए नहीं लेकर आता तो हम लोग भी भूके मर जाते और खाना खाने के बाद जो मजा आ रहा था क्या बता हूं उसके बाद फानेली सुभा हो चुगी थी तो हम लोग चले गए सर्फेस पर यहां पर थोड़े बहुत कोबल स्टोन के स्लैब बना लिए और अपना आलेंड को भी एक्सपैंड कर दिया तो यहां पर अपने पास यहां पर क्राफ्टिंग टेबल भी प्लेस कर दिये पर अपने पस यह जो कि अभी तक भी बढ़ा नहीं हुआ यार कब बढ़ा होगा और उसी बीच मुझे एक स्केलिटन देखिया जो कि बहुत ज्यादा डेंजरस था मतलब इसका एक हिट और मैं खत्म पर तभी यार मुझे बचाने के लिए एक जॉम्बी आ गया और उसने अपनी जान दे द जान दे गया माइनिंग करने के लिए और यह वाला ट्रिप बहुत ज़्यादा ऑसम था क्योंकि मैं जब माइनिंग करने के लिए गया तब मुझे अजे लिया दीगे मतलब फ्लावरिंग अजिलिया का सैपलिंग और अगर आपको नहीं मालूम है तो यह फ्लावरिंग मतलब मेरी किस्मत देख रहे हो आज मुझे एक लॉट्री कटवाना ही पड़ेगा तो इसके बाद मैंने भाई को सब बताया वह बहुत जादा खुश हो गया था इन उसके बाद हम लोगों नहीं यहां पर फ्लावरिंग अजिलिया को जल्दी जल्दी प्लेस कर दिया और चोटा सा एक फार्म बनाया और उसमें सीट प्लेस कर दिये और अब बस हमें वेट करना था अपना ट्री और वीट का बड़ा होने का और इसी बीच में जब अपनी खुछिया मना रहा था तो मुझे भाई ने कहा कि मैं जब माइनिंग करने गया था तब यहां पे ग्लोब बनाया और यहां से बोन मिल बनाया और इसके बाद दोबारा से हम लोगों ने बनाया और एक्ट्री को बड़ा कर दिया मतलब अब हम finally कह सकते कि अपने पास fully infinite source of wood है और इसी बीच अपना weed भी ग्रो हो जुगा था मतलब सब खुशी एक साथ तो मैंने जल्दी से weed को collect किया और दोनों seat को plant कर दिया then हम चले गए थे हाप माइनिंग करने के लिए और जैसे कि अपना border expand हो चुका था तो यहाँ पे बहुत कुछ हम लोग को मिल चुका था जैसे कि यहाँ पे बहुत सारे gold थे बहुत सारे moss के block थे और बहुत सारे glowberry थे और हाँ एक अजीब type का fool भी था जिसको हमने collect कर लिया just एक heat और मैं यहाँ पे खतम था पर उस spider को मारके हमें बहुत बड़ा advantage मिल गया था उससे जो हमें string मिले उससे हमने एक fishing rod बना लिया और अब हम लोग fishing कर सकते हैं और fishing का काम मैंने भाई को दे दिया और मैं चला गया यहाँ पे kelp collect करने के लिए और यह kelp भी बहुत जाद यहाँ का forest भी बनाने वाले जो कि awesome होने वाला है तो जब मैं यहाँ पे wood collect कर रहा था उसी बीच भाई यहाँ पे fishing भी कर रहा था उसको बहुत कुछ मिल गया था fishing करते करते तो यहाँ पे सबसे पहले थे उसको दो enchanted bow मिल गया थे एक में था mending और एक में था power 3 और यहाँ यह bread का जो taste था मतलब क्या ही मस था तो अपने पास यहाँ पे बहुत सारे cobblestone थे और अपने area भी काफी बड़ा हो चुका था तो हमने सुचे एक XP farm बना लेने का और यह XP farm काफी important है क्योंकि इससे हम लोगों को मिलने वाला है बहुत सारा bone mill string rotten flesh और gun powder और सबसे बड़ा जो कर रहा था और फाइनली सुबा होई और हम लोग अपने area भी expand कर दिया देख सकते हैं बहुत जादा बड़ा है और अपने यहाँ पे बहुत सारे mobs भी आ चुके थे तो हम दोनों ने मिलके इन सारे mobs को मार दिया और यहां से हम लोग को बहुत सारे bone mill rotten flesh string और gun powder मिल चुके जो की काफी होने वाला था अभी के लिए और यहाँ पे लावा पिट था तो जल्दी से मैंने एक bucket बनाया और लावा को भी collect कर लिया तो अब हम फाइनली एक cobblestone generator बनाने वाले हैं और हम लोग को बार बार नीचे जाने की ज़रुरत नहीं है और अपने पास यहाँ पे बह बहुत सारी स्ट्रिंग थी तो जल्दी से हम लोगों यहाँ पे थोड़े बहुत वूल भी बना लिए और दो बैट बना लिए मतलब यार अब हम लोग रात को आराम से सो सकते क्योंकि यार फैंटम्स आकर अपना दिमाग खराब कर दिया तो मैंने यह बैट भाई को भी द बट उसी के बीच हम लोग को यहाँ पे एक जॉंबी विलिजर मिल गया और मैं बहुत जादा कुछ था तो मैं जल्दी से चला गया अपने चेस्ट के पास कुछ ब्लॉक लेने के लिए तो मैं चला गया उपर एक्सपी फार्म को बन करने के लिए जैसकि कोई भी मॉब्स नीचे ना आपाया और अपना विलिजर सेफ रहे और मैं जब नीचे आया तो मैंने क्या देखा भाई ने सारे मॉब्स को मार दिया और जॉंबी विलिजर को भी मार दिया मतलब यार यह क्या करते रहता है जॉंबी विलिजर को क्यों मार दिया और मैंने इस से पूछा कि इसने क्यों मारा तो इसने कहा कि इसको लेविल्स चाहिए थे मतलब लेविल्स की बात है तो ठीक है यार and then हमने यहाँ पर थोड़ा फार्म को एक्स्पैंड के है क्योंकि हम लोग को जाधा फूट का रिक्वाइमेंट हो रहा था थोड़े बहुत सीट प्लेस किया और चलेके यहाँ पर बहुत सारे उपसीडियन माइन करनी के लिए क्योंकि हमें जाना था नेधर और अपने पास यहाँ पर डायमेंड आर्मर नहीं था टूल्स नहीं था फिर भी हम लोग नेधर जाने का इसलिए सोच रहे थे क्योंकि हम लोग को जॉम्वी विलिजर को क्यों और करना था तो हमने यहाँ पर काफी सारे उपसीडियन का लट कर लिया और आगे ऊपर और अब टाइम था एक नेधर पोर्टल बनाने का तो मैंने एक simple सा nether portal बनाया और finally अपने nether portal हो चुका था complete इसको मैंने light up किया और आप बताना comment में ये कैसा लग रहा है तो मैं जब यहाँ पर nether portal बना रहा था तो भाई यहाँ पर mobs मार रहा था और एक mobs से उसको आलू मिल गए थे मतलब यार अब अपने पास सबसे best source of food है तो हमने bone meal सा आलू को उगाया और अपने पास यहाँ पर cooked potato है फिर भाई ने मुझे golden boots and helmet दे दिया जिसको मैंने पहना और थोड़े बहुत protection अब मेरे पास था और भाई के पास भी shield था finally तो हम लोग चलेगे nether और हम लोग को इस बा हम लोग आ चुके था एक नेदर पोटल में और डारेक्टले हम लोग को एक blaze spawner मिल गया था तो जल्दी जल्दी हम लोगों यहाँ पे बहुत सारे blaze माल लिए और सच बताओ तो यह का फेड़ी भगलता क्योंकि अपने पास armor नहीं थे और blaze जो damage कर रहे थे यार क्या बत बता था इसलिए हमने इसको collect कर लिया और इसी बीच भाई को यहाँ पे ruined नेदर पोटल दिख गया था तो जल्दी जल्दी हम लोग चले के उसको lootने के लिए और आप believe नहीं करोगे इसके chest में क्या था तो इसके chest में था दो golden apple और बहुत सारे enchanted tools जिसमें से एक mending का pickaxe औ हम लोग को यह block मिला ही नहीं तो अपने पास और एक तरीका था इस mycelium block को लेने का तो एंडर मैन इस block को pick करते हैं और अगर आप उस एंडर मैन को मारोगे तो आपको यह block मिल जाएगा तो हमने यहाँ पर थोड़ी देट तक खोच की और finally हमें एक एंडर मैन मिल गया जो क को क्योर कर सकते हैं पर यार हमने सोचा कि विलेजर को क्योर करने से पहले क्यों ना उनके लिए एक मस्ता ट्रेडिंग हॉल बनाया जाए जहां पर वो रह सके तो बस उसके बाद हमने ट्रेडिंग हॉल के उपर काम करना स्टार्ट कर दिया और यह एक सिंपल सा बड़ बहुत सारे लगवे जो कि इसके ब्यूटी को और बढ़ाते हैं यहां पर नीचे फ्लोर में जारा कोई रहता नहीं है उपर फ्लोर में हम लोग यहां पर लगाने वाले जब अपने पास स्ट्रिंग हो जाएंगे और वहां पर विलेजर ब्रीडिंग करने वाले तो अपना न लग दिया था और एकस्पी फार्म को बंद कर दिया था लाइट प्लेस करने के बाद यहां पर हम लोग ने इन दोनों को बोट में बिठा लिया और हमने सोचा थे इन दोनों को अलग अलग बोट बिठाने का लेकिन यह विलेजर बहुत जादा बदमाश है तो एक ही बोट में बैट गए लेकिन फाइनली भाइ ने उसको ठीक कर दिया दूसके बाद मैंने एक फ़र्मेंटेट सपार्डराइ बनाया एक ब्रुइंग स्टैंड बनाया और उसके बाद अपने पोशन को बनाना स्टार्ट कर दिया अपने पास यहां पे ब्रेड स्टोर और गंपवर और तो थाई तो उससे हम लोगों ने splash portion और weakness बना लिया और उसके बाद इन दोनों के ऊपर थो करके golden apple खिला दिया और अब हमें करना था थोड़ा सा weight और उसके बाद ये दोनों ठीक हो जाते हैं बस थोड़ा weight करने के बाद ये दोनों ही ठीक हो गया मतलब अभी के लिए एक चला गया और इन दोनों विलेजर को हम लोग क्लेरिक बनाने वाले थे बर ट्रेडिंग करने के लिए अपने पस यहां पर एक भी स्टिक नहीं था तो हम लोगों ने एक forest को पर काम करना start कर दिया and finally अपना moss अजीलिया forest बनके ready था और ये बहुत जादा सुन्दर भी लग चला था इंद काम का भी था तो यहां पर ऑल्रीडी बहुत सारे वुट थे जो की भाई ने यहां पर ग्रो करके रखे तो मैंने जल्दिस उसको काट लिया और यहां पर इनफ वुट कलेट करने के बाद मैं चला गया इनके साथ ट्रेडिंग करने के लिए और जैसके हमने इन दोनों को क्योर किया था उसी वज़े सी ये बहुत ज़ादा सस्ते में डील दे रहे थे जो कि अपने लिए एक बहुत बड़ा अडवांटेज था और जब मैं यहाँ पर वुट कार्ड रहा था उसी भाई ने इनकी रेडिंग करवा दी जिसने यहाँ पर और दो विलेज बहुत ज़ादा खुश थे और देखा जाए तो इनकी इंचैन्टमेंट भी खराब नहीं है और हम लोग जब इदर उदर घूम रहते तो हमें एक आयरेन गॉलम दिख गया और यहाँ पर पांच विलेजर आ चुके हैं और हम लोग पानले एक आयरेन फाम बना सकते हैं पर काफी से मेरा मतलब है सारे डामेंट के टूल्स बना लिए पर यार अपना स्टोरीज यहाँ पर बहुत बड़ा प्रॉब्लम था तो मैंने यहाँ पर एक स्टोरीज रूम बनाया जहाँ पर अपने सारी सामान एक सीक्वेंस में रहेगी और फानली यह बनके रेडी था और पानली अपने कुछ सारा सामान जो वह एक जटके में मिल जाएगा और बार बार हर एक चेस्ट को खोल के देखना नहीं पड़ेगा तो यहाँ पर काफी सारे चेस्ट है और नीचे में यहाँ पर क्राफ्टिंग टेबल और बहुत सारे फनेंस भी अपने सामान को स्मेल्ट करने के लिए तो अब हमें चाहिए थे यहाँ ठोड़े बहुत इंचांडमेंट करने के लिए क्यूंग हमें बनाना था एक लाइबरेरियन तो मैं चला गया नेदर में और चला गया पिगलिंस को देख रहा था जैसे आप हमारी विडियो को देखते हो मजाक कर रहा था हम् book collect करूँ और ये सोचते सोचते finally इसने हमें बहुत सारे leather दे दिया और भाई ये बहुत must हो गया तो उसके बाद मैं आ गया था घर वापस और अब अपने पास यहाँ पर एक soul speed का book था और अपने पास यहाँ पर थोड़े बहुत leather थे जिसने बताओं यह लाइबरेरियन फर्स ट्रेट में मेंडिंग दे रहा था मतलब हम देखके यहाँ पर पागल से हो गये थे कि भाई फर्स ट्रेट में मेंडिंग लेकिन आर अपने बुक्षेफ चाहिए था तो इसका हम लोग को ट्रेट को रोकना पड़ा बाई बाई मेंडिंग सॉरी तो यहाँ पर थोड़ी बहुत ओवर एक्टिंग करने के बाद विलेजर से हम लोगों ने यहाँ पर बहुत सारे बुक्षेफ्स कलेट कर लिए और उसके बाद हम लोगों ने एक इंचाहिमेंट टेबल बनाया और चलेगे इसको सेट अप करने के लिए और बैज जैसके आप देख सकते हो अपने बास यहाँ पर काफी सारे लेवल से मतल कर लिया उसके बाद में चला गए यहाँ पर थोड़े बहुत इंचाहिमेंट करने के लिए और मुझे पीकैक्स में बहुत मस्त इंचाहिमेंट मिल गया था और बूर्स में भी अच्छा मिल गया था और मेरे पास इंफिनिटी वाला बो था तो मैंने उसको ट्राइक किया या इट वर्क्स बढ़ यार विचारा क्रीपर मरिया दूसके बाद हम सो गया और सुबा को मैं चला गया यहाँ पर बहुत सारा ग्रावल और सैंड करने के लिए क्यूंकि अब हम लोग फानली वर्क करने वाले था अपने घर के उपर जिसके लिए बहुत सारे कॉंक्रीट सो हमने यहाँ पर बहुत सारे कॉंक्रीट कलेट कर लिए और फानली अपने घर के उपर काम का नस्टार्ट कर दिया तो अपना घर बनके यहाँ पर रड़े हो चुका था और जो मस लग रहा था यह घर मतलब कैसे बता हूं तो देखो दूर से तो अपना घर ऐसा लग रहा है जो कि बहुत जादा ओसम है अगर आपको अंदर से दिखाओ तो अंदर में भी यहाँ पर बहुत सारा स्पेस है और उपर में एक फ्लोर है और भाई भाई तो इस घर को देखके और जादा खुश हो गया थे क्योंकि उस